नमस्कार दोस्तों मेरे चैनल में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है तो आज हम बनाएंगे इडली और नारियल की चटनी तो ये इडली बिलकुल ही सुपाच्य भोजन है ये इसमें कोई मसाला तेल का नहीं लगाव है और ये बहुत ही पॉस्टिक होता है ज्यादा तर लोगों को ये बहुत ही पसंद आता है तो उसके लिए हमें चाहिए इंग्रीडियन्स में धुली हुई उरत की दाल आधा कप और एक कप चावल ये दाल से डबल होगा चावल और इस तरह से इसको सबसे पहले तो धो लेंगे पानी से अच्छी तरह से धोने के बाद इसको कम से कम पान से छे घंटा तक सोक करने के लिए रखेंगे उसके बाद हम इसको ग्राइंड कर लेंगे दोनों को अलग अलग ग्राइंड करेंगे दोनों को अच्छी तरह से ग्राइंड करने के बाद एक बरतन में डाल करके इसको पान से छे घंटे तक के लिए छोड़ दें अब बनाएंगे नारियल की चटनी तो उसके लिए हमें ताजा नारियल लेने हैं और उसको या तो कदुकस कर लीजी या छोटा-छोटा टुकड़ों में काट लीजिए क्योंकि तो ग्राइंड होना ही है इसको तो इस तरह से हम कच्छा नारियल ले लेंगे आधा कप और ती हरी मिर्च 5-6 लहसुन की कलियां और एक इंस का टुकड़ा अध्रग का और यहां नमक डालने वाला जो है वह सौट नहीं लिया गया है तो यह देखें नमक इसमें डाला हुआ है स्वादे नुसार और इसमें हम डालेंगे एक बड़ा चमस निम्बू का रस जिससे हमारा चट्नी चट्पटा खट्टा सा बने और उसके बाद हम दो बड़े चमस पानी डाल देंगे और हमारा चट्नी इसी से आसानी से तयार हो जाएगा अब इसे हम ढकन को बंद करेंगे और मिक्सी में इसको अच्छी तरह से ग्राइंड कर लेंगे यह हमारा चट्नी ग्राइंड हो गया है अच्छा एक पेस्ट हो गया है अभी से हम एक बावल में निकाल लेंगे यह भी चट्नी तयार नहीं है इसमें अभी हमें तड़का लगाना है तो इस तरह से हम एक बावल में निकाल करके रख लेंगे चट्नी को अब बैटर को देखते हैं हमारा बैटर कैसा है गर्भी में तो तीन से चार घंटा काफी है फर्मेंट होने के लिए लेकिन अभी जो ठंड का मौसम है तो इसको अच्छा समय लग गया है साथ आठ घंटा यह हमारा बैटर देखे कितना फूल गया है अच्छा इसमें खमीर हुआ है तो इससे अच्छी तरह से लगातार जरा फेट लेंगे जिससे अच्छी तरह से यह बढ़ियां से हो गया इसका बैटर तैयार हो गया है इसको अच्छी तरह से फेटने से फ्लफी बनता है हमारा इडली तो अब हम इडली मोल्ड है उसको कोई भी ऑईल से ग्रीस कर लेंगे जिससे हमें इडली बनने के बाद निकालने में अच्छा सा निकल जाए तो इस तरह से सभी में हम ऑईल से ग्रीस कर लेंगे अब इसमें हम यह बैटर है वो डालेंगे तो जब भी बैटर डालेंगे तो जड़ा फेट लेंगे उसको अच्छी तरह से और इस तरह से हम सभी सांचों में भार लेंगे और तब तक क्या करना है कि कूकर में दो बड़ा गलास पानी डाल करके हम गैस ओन करके चड़ा दिये हैं जिससे हमारा पानी भी गर्म हो जाए और उसमें हम इडली को स्टीम करेंगे तो फूल फ्लेम में इडली को हमें स्टीम करना है तो दस से पंदरा मिनट तक इसके बाद हाँ इसमें हमें गैस्केट नहीं लगाना है और सीटी भी उपर बला है न वो भी हटा देना है और उसमें हम इडली को डाल देंगे और डालने के बाद 10 से 12 मिनट तक फूल फ्लेम में पकाएंगे इसके बाद हमें गैस आफ कर देना है जो ठंडा हो जाए तभी इसको हम मोल्ट से निकालेंगे तो अच्छी तरह से निकलेगा तब तक हम एक चमज तेल डाल करके दो लाल मिर्स डालेंगे और एक चोटा चमज राई डालेंगे क्योंकि हमारा चटनी बहुत काम कॉंटिटी में है और उसमें कुछ कड़ी लीप्स डाल देंगे जिससे हमारे चटनी को अच्छा रिचनेस मिल जाएगा और टेस्टी बने गए बेना तड़का कभी चटनी आप खा सकते हो लेकिन तड़का लगाने के बाद इसमें टेस्ट बहुत बढ़ जाता है तो इस तरह से हम इसका तड़का लगा लेंगे और नेम्बू तो उसमें डाला ही हुआ है खटापन के लिए तो यह तड़का डाल देंगे तो यह हमारा चटनी भी कंप्लीट हो गया है ठंडा होने के बाद देखे इडली निकाल लिये हैं और इसे किसी भी प्लेट में आप सर्व कीजिए यह एक ऐसा भोजन है कि आप इसे ब्रेकफास्ट में भी खा सकते हैं डिनर और लांच में भी खा सकते हैं और ज्यादा तर सभी लोगों को यह मन पसंद भोजन है पॉस्टिक है सूपाच्य है तो अगर आपको यह इडली की रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें कमेंट करें शेयर करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में जो बेल है उसको भी प्रेस कर दें तो इस तरह से हमारा इडली बनके तैयार है और यह देखिए कितना सौप्ट बना है और इसका आनंद लीजिए इंजुआए कीजिए धन्यवाद